लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें तमाम हालात और बायानात को मद्द नज़र रखते हुए या अदालत मुल्जम अजे महरा को ताजी राते हिंद दफा 302 के तहट मुझरिम करार देते हुए उम्र कैद की सजा सुनाती है कर देते हुए उम्र कैद की सब्सक्राइब की सब्सक्राइब करें कर देते हुए उम्र कैद की सब्सक्राइब की सब्सक्राइब करें कर देते ही। यह तुमारी रोटी छोटी होते जा रही है और दाल पत्ली होते है आई आई पेरी इतने टाइम से अपन के साथ है पर किसी से कुछ बोलता नहीं यार इसकी खामोशी बहुत कुछ बोलती है वर्दा हाँ क्या कोई सपना था वकीकत है हम उस हकीकत से वाकिफ है आजये हम सब के गुनाहों के बुनियाद भी उसी हकीकत पर रखी है जिसका तुमने अभी जिकर किया यह मित्वा अपन तो अपने को फुटबाद पेच मिला था दुनिया की गालीक लोच दुदकार खापी कर बढ़ा हुआ तीस साल में तेरा हाव मडर करने के बाद रो तीन को फुल चिटका दिया तो कौन सा गुना किया? क्या है वलता बाब? वर्धा वर्धा राजन अपन साला मदराज से आया था इंसानियत, महनत और इमानदारी का पोटला लेकर लेकिन साला इस बंबई शहर ने अपन सवस्प छीन कर पकरवा दिया पिस्तोल पंदूख और चाखो फिराने का वास्ते राजन बैरी कभी सोचा था कि डिगरी लेने वाले यही हाथ तकेती डालेंगे? खून करेंगे? मगर किया है जिन्दगी से हमें भी कुछ शिकायते हैं मेरे दोस्त मगर समझोता करना पड़ता है दीरे दीरे यह उंगलियां इन सलाखों को पकड़ने की आदी हो जाएंगी ये तीवारें ये छट हमदर्दी की रोशनी फैंकता हुआ ये रोशन दान ये सब मिलकर तुम्हारे उस कल को बोला देंगे जिसने तुम्हें ये आज दिया है कैसे भूल सकता हूँ मैं उस कल को नहीं नहीं भूल सकता सब ठीकी तो था मैं जाँ हूँ ये मौर को हुआी आienen तुम्हें कैसे के बयूंस मैं धů नहीं कैसे बγα्याओ साफ्ड़ डे का फिरे लोड़ नहीं चैंट प्लेडा उन डिल दो प्लकी सिर्ध الإन हम है जीना नहीं जीना मुझ्छे तेरे बिना आ जीना नहीं जीना मुझ्छे तेरे बिना साथिया तेरे हम है तेरे बिना जीना भी है क्या जीना है तेरे बिना जीना भी है क्या जीना तु ही मेरा दिल, तु ही मेरी जान तु जहां जहां मैं लहां वहां तु ही मेरा दिल, तु ही मेरी जान, तु जहाँ जहाँ मैं वहाँ वहाँ तेरी पसंब है, जीना नहीं जीना, मुझे तेरे बिना है तेरे बिना जीना भी है क्या जीना तेरे बिल, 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 ते तेरे लिए ही मैं तो जहाँ में आई कुछ से मिली तो खुद से होई पराई जनमों से हम यूँ ही मिलते आए हम दोनों है एक तन के दो साए छोड़ के तेरे प्यार का दामन जाना और कहां है जीना नहीं जीना मुझे तेरे बिना है तेरे बिना जीना भी है क्या जीना माहिया तेरी पसन है जीना नहीं जीना मुझे तेरे बिना है तेरे बिना जीना भी है क्या जीना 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 her जीना इंतक तेरे बिना जीना आँखों में मेरी सूरत बसी है तेरी आँचल से तेरे किसमत बंधी है मेरी सांसों में मेरी चाहत बसी है तेरी चाहत से तेरी दुनिया असी है मेरी तेरे प्यार के रंग में डूबें मेरे दोनों जहां है तेरे बिना जीना भी है क्या जीना है तेरे बिना जीना भी है क्या जीना तु ही मेरा दिल तु ही मेरी जान तु जहां जहां मैं वहां वहां आ मेरे बिना हमारा घर आ गया आज मैं अपने घर जाओंगे क्या मतलब मतलब साफ है लड़की का असली घर उसके प्रियतम का घर होता है होता है होता है मगर शादी के बाद होता है और शादी कब होगी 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 बहुत जल्द होगी हवश्य होगी वो क्या है कि हमारे देश की समस्या ज तुम हर बात को मजाग में ले लेते हो कभी तो सीरियस रहा करो तुम्हारा क्या है भावी है सब कुछ है और मैं जब से ममी डैडी गुजरे हैं एकदम अखेली और तुम हो कि वर्शा तुम्हें क्या लगता मैं समझता नहीं देखो ना भावी के साथ मिलकर रामा जमाल हूं तुम्हारा ये आज कल बहुत दिनों से चल रहा है मैं ऐसा करती हूं खुछ जाकर बात करके तुम्हारा हाथ मांग अरे वर्शा ऐसी गलती मत करना मेरी भावी को तो एक सुन्दर सीधी साधी शर्मीली बहु चाहिए वो सब तो मैं हूँ हाँ वो तो है तू तो फिर चलो करते हैं औरे वर्शाग डॉन भी शेली ये को जोटी सी बाद नहीं उप लाध अनीट दायम इनी वक्त अनीच समय चौब अगंठे एग दिन में क्या ओगा था हिsın अब मुझ से देखानी जाता लाइए मैं आपकी मदद करता हूं कितना काम करती है आपका हाथ बटाने के लिए कोई तो चाहिए हाँ मैंने कांतवाई से क्या दिया है वो कल से आजाय करेगी कलता भाई भाई अजह donor प्राइन क्रें अपना समझ करें संख Ji किसिसे प्यार करते हो अपने भाई से कहने से अब चाहते हो किम में वाद करूँ एही न वाभाई वाँ एसी सुरत वैसे डिमाग पायां अपने बहुत हम समझ की डेखने में कैसी कौन वह BIG कंूरत है बवाबिो कुछ भी नहीं है um आप कहां और वह कांगास के लिए ठीक यार्ष केली थीक है 멋ब sean 전कित करूं करें मैं में हैं हैं मैं की सेवा करें कि मदद करें हां 사isesti बात करूंगी तो चलिए ना बाडमी है भावी बुजूर्गर ने कहा है कि जो काम कल करे सो आज कर जो आज करे सो अब चलना भावी अरे बाबा करूंगी तो बरखुरदार को प्यार हो गया और वो शादी करना चाहते है अच्छा रहेगा आप यह चाहती होंगी जाहिर है कहा है आपके लाड़ ले इस वक्त यह बुलाओ अजय थड़ा प्यार से बुलाओ अजय नहीं आया अजय आपने बुलाओ भाईया सुना आप जवान हो गए आपको किसी से प्यार हो गया और आप शादी करना चाहते है नहीं भाईया वो भावी करना चाहते है नहीं भावी कह रही थी क्या कह रही थी कि उन्हें हाथ बटाने के लिए कोई चाहिए तो मैंने कहा कांदा भाई को लेया, वो कहते है कांदा भाई नहीं चलेगी, उन्हें कोई अपना चाहिए, अपना, और भाईया, मुझसे कहते हैं, शादी कर लो, मुझसे कहते हैं, शादी कर लो, कहते हैं कि बहु लेया, बहु बहु भाईया, बहु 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 लेकिन यह मानने को तियार नहीं, बैने कहा, राम भहिया के बिना पूछे, लक्ष्मन भहिया कोई काम कर सकता है. Very good. मैसिस सीता जी, और श्रीमान लक्ष्मन जी, यह आप लोग अपनी रामाण कीजी बंद, और जो मैं कहता हूँ, अध्यान से सुनिये, तो क्या कह रहे थे तुम? प्यार भहिया, वह प्यार बैर का चक्कर जो आपने बाक्स निगाल को भार भार को फिक दिया, देखो, इसे बॉक्षिंग चेंपियन बनना है, गोल्ड मैले जीत नहीं तुम्हें, शादी के चकर हम सब धरा कधरा ने जाएगा, आप तो इस तरह डाटे हो, जैसे इस तरह कोई गुना क्या हो, और रहें तो क्या, अच्छा, तो आपने क्या किया था, मैंने क्या क्या था, मुझे छेनने के लिए आधी-आधी-रात को गारी का हौन बजा का पूरी सुसाइटी की जीत खराब करते थे, भाहिया, आधी-रात को, सुसाइटी में, भाभी मैं जल्दी और इसी चकर में एक दिन एरस भी हो गया थे तुम्हारे राम भीया, आप जेल भी कहे थे, छूट बोले यार, छूट बोली, गुपतांके लिए चुडा थे इंको, और तब उन्होंने मुझे कहा था, मेरी जान, तुम्हारे प्यार में जेल क्या चीज है, जाने मन, मैं त आजल कहा है, यह सुली परण चले, वो, अधर को मैं नहीं जानते हैं, पहले घरमे बहु है गी पह, सथुनम्ह, यह बॉक्षीं जो किया बोहाएगी, अरे यह बॉक्षीं जेल बन एगा, पहले घरमे बहु है दिश ब मरी बात समझ स्थी कोशेच करो यह बॉक्षीं बने वहाई गी मित तेखो इस लखे में तम है वहाई गी अब हमने अब अब आप ही फैसले कींजिए यह एक मिनिट अबसे फैसले कर दो एक और खचेरी नहीं निरी भाची का घर है और मैं यहां पर एसटर गुपता नहीं अंकल गुपता हूं समझे आप कैसी हो इंदू ठीक हो अंकल गुड आजय कैसी चल रही तुमारे प्रैक्टिस गट है यही तो यही तो अंकल प्रैक्टिस बहुत अची चल लें इनकी प्रैक्टिस लेकिन बॉक्सिंग की नहीं यह प्यार महबबत इश्क मोगलयाजम हो गए यह और यह आपकी भांजी मेरी पत्री इनके साथ देखी क्या करने हैं यह क्या चकर है इंदू बीलाट मैं चाहती हूं इसे इसका प्यार दे दिया जाए आइसी क्योंकि हर कामियाब आदनी के पीछे एक और आपका है और अजे की जिंदेगी में वह और इसके प्रैवी का है वह आशों इनकी बात खीक है मेरे ख्याल से लड़की को देख लेना चाहिए क्या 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 कह रहें अंकल आप अंकल यू टू आई टू अशुक पट लेने दीजी अंकल यार मैं तुम्हारी तरव सबात कर आओ अपने भाई के सपने के आगे अपने इकलोते पैर को कुरबान करतेंगा अच्छा वे वे दिवदास वोंकर वे बहुत होगी एक्टिंग बंकर यह सब ड्रामा जरा हम भी तो देखेंगे वह मेन का कौन है इसके चक्कर में हमारा फॉलाज जिसा भाई मुम्बत्ती बन गया आप मानगे क्या मानगे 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 बिल्कुल बिल्कुल सच मानगे आपने मानगे मतल बोलो क्या हुआ इकार फिर मोगली मानगे भाई आगले आज़े। प्यार का नाम सुनते ही भाहियों आग पभूला होगे। बाधाल की तरहिए। मैं बिजली की तरह कड़का। भाभी सावन की तरहिं परस पड़ी। भाहिया ने बंदूक इठा लिए। मैंने इस सीना था। उनकी बंदूक मेरा सीना। मेरा सीना, उनकी बंदू, उनकी बंदू, मेरा सीना, आगे भी तो बोलो, ना भाभी के आशू, कुप्ता अंकल की हाए हाए, मैंने कहा प्राण जाए पर वचन ना जाए, वचन जो तुम्हें दिया था दिया था, दिया था, अरे लेकिन फिर क्या हुआ, ठोठोब, गोली आर्श पर, बंदू, फर्ष पर, लब खुले, ओए, ओए, यानी के, वो मार गए, वो मार गए, ओजाए, दर्स ग्रेट, दर्स सिन्ली ग्रेट, तो फिर सिनमा चले, तो छाए, गजरी, मार बिच्छे, जरा सीरियस हो जाए, कल की मैच की बएर में कुछ सोचा है, क्या सोच था है, मैच युनिवस्टी चैम् टीनू के साथ है, टीनू, हुआ, ठीनू हो या पीनू, की फर्ख पहन दा मैननो कूरी है, फर्स राउं, फर्स राउं, नॉक आउ कि इच्छ आया जो कि को तरों धर खार तोझ अपरा बैदिश्ध्नेंस जेकर दिए प्रोंग कि अच्छ भ्रीट प प्र शंटब था है तरट यच्छ दिए लिए लेख मेरे बात सुनों तुम्हें टूर्णमेंट के लिए सिलेक्टिया है, भगवान जानता ही कैसे सिलेक्टिया, लेकिन यू है तुम्हारा ओर्डर, और मुझे भी तुम्हारे साथ जाना पड़ेगा, बड़ा मज़ा हैगा सर, वर्षा, वर्षा, हमारी शादी का परमेट, आप बिन टूर्णमेंट, टूर्णमेंट, चापियंशिप, शादी, प्लीज, कैसे समझाओ तुम्हे, किस दोर से गुजरना हूँ मैं, बिजनिस में नुकसान क्या हुआ है, सबने मूँ फेर लिया है, तोस्त, बिश्टे लिए, सब की पहचान हो गई है, आज कर्श चुकाने के लिए मुझे, मुझे जो कुछ करना पड़ा, मैंने सप्ने में भी नहीं सोचा था, पता नहीं, इस दल-दल से निकल भी भाऊंगा यो नहीं, तुम साफ सब क्यों नहीं बताते हैं, क्या बताओं, क्या बताओं, क्या बता मुझे टूर्णोमन के लिए सेलेक कर लिया है, और बैंगलो टेनिंग के लिए जाना है, आरे वारे मेरा चंप, मैंने कहा सुनती हो, सुना है, क्या सुना है, आरे अपना आजे जो है न, आपना आजे चैंपिन बनने बाला, चलो न, क्या गूमने चला है, मैं नहीं जाओं मैं बाल गूम, म precise क्या चैंप टोचाओं जाओंंगलो आदे जाना है, तो लिए जाओंड मैंने कोफ टोफी टोचांइ जाओंग... सोचना क्या जो भी होगा देखा जाएगा कल के लिए आज कोना-खोना आज ये नकल आएगा सोचना क्या जो भी होगा देखा जाएगा जो हो ना होगा होगा वो ही सोच के तू क्या पाएगा सोच ना क्या जो भी होगा देखा जाएगा कल के लिए आज को ना खोना आज ये ना कल आएगा साथ हम सब इससे बड़ी क्या खुशी थोड़ा मुस्कुराओ थोड़ा गुन गुनाओ इसका है नाम जिन्दगी साथ हम सब इससे बड़ी क्या खुशी कोई ना जाने कब आ जाए घड़ी बिछड़ जाने की सोचना क्या जो भी होगा देखा जाएगा सोचना क्या जो भी होगा देखा जाएगा कल के लिए आज को न खोना आज नकल आएगा वो है इंसा हसते गत जो जीए जिन्ज के सलमत प्यार की है निमत और हमें क्या चाहिए वो है इंसा हसते गत जो जीए सहरा में चमन पच्छर में बहार होती है उसके लिए सोचना क्या जो भी होगा देखा जाएगा सोचना क्या जो भी होगा देखा जाएगा जो होना होगा वो ही सोच के तु क्या पाएगा लालालाला लालाला लालाला लाला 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 तुम मुझे बहुत याद आती हो वर्शा, अभी तुम याद आता हूँ, पिर ये क्यों वर्शा, मैंने दस खत का जवाब सिफ नौ खत, क्यों वर्शा, तुम किसे डरती हो, जमाने से, अरे जमाने की तो ऐसे टी, Sir, Sir, I'm sorry, Sir, What do you mean sorry, Sir? Arei Baba, तुमारे वज़े से मेरे को इतना मार पड़ा इतना मार पड़ा रिंग के बाहर, जितना करियर मेरे को रिंग के अंदर नहीं पड़ा था मैंने कहा हेलो सब Πाइण हो आगे मैं वर्वर यहाँ मैं मैं बेमाह काईडון सब्सक्राब मैं तुम्हारे बारे महीं सच रहा था थी अरश है अरे यह बत मेरे दसमें लेटर का जवाब नहीं दिया dose कड़िए सप्राइज देना जाती ती हSPRISE वहाँ नाइस, वहाँ नाइस, मैं ही सोच रहा था, कि अचानक अपना कोच टपक पड़ा कोच? अपना कोच लुक, यू बेटर बहेव और यू अधर आप आप तो बंबे कोन है आप? को है यू? किसे मिलने आई यू? बापको नहीं जानता? क्या? बोह हो है? जीम की कोई डिसप्लिन है की नहीं? डड़की लिए आता है? गोए, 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 गोए ठीक है, जाती हूँ, गोड़ बाई आजाए! आउटेर्यू! गोड़ तुम मिल गई वर्षा, तुम्हें कहां कहां नहीं ढूना मैंने? आउटेर्यू! माफ कीजिए, मैंने आप कोई पहचाना नहीं कमान वर्षा, इतने दिनों के बाद हम दोनों मिले हैं थोड़ी सी प्यार भरी बात करें आप ये फुसर-फुसर क्या कर रहें? ये ये क्या कर रहें आप? अश्ता, तीरे बोलो वर्षा, तीरे, सब लोग घुर कर यहीं देख रहे हैं उस गंजे को तुदेखो, यह आखे पाड़ पाड़ के देख रहा है और इस मोटे ने, तो खाना ही छोड़ दिया रिदर ही देख रहा है मोटा, मोटा, गंजा, गंजा किसो के रहें कौन मोटा, कौन गंजब कुछ समझ में नहीं आ रहा गंजा किसने बॉला? अरे ने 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 भाई साफ, हम तो गंजब पंजे की बाते कर रहे थे तो उनसे जाके कही आप यहां क्यों बैठे हैं किसने का मुझे बुटा? देने भाई साफ, हम तो बढ़ापे की बाते कर रहे थे है ना, वर्शा, क्यों बढ़ाना चाहती है वर्शा अब तो इसने मुझे चूब लिया हाँ, इसने मुझे छू लिया क्या हो रहा है इस शहर में? यहां कोई शरीफ आद्मी नहीं, कोई मर्द नहीं जो इस अबला की रक्षा कर सके? यह कबसे मुझे परेशान कर रहा कोई कुछ कह नहीं रहा? क्या हो रहा है? तुसी बैचो, बैचो, बैचो प्यार दिया गल्ला कर रहे थी बैचो, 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 प्रादाशिरी हृृृ तो अगदश नहीं प्रादेरा है इसका काने नहीं जीप रानेश्वरी कर दो भीम जी से कि तुम मुझे प्यार करती हो कह दो मैं तुमसे प्यार नहीं करती कह दिया कह दिया कह दिया कि मुझे प्यार करती है तिलकुल नहीं करती शमा प्रभू कन्या नादान है परशा जी एक तरफ भारत और दूसरी तरफ महा भारत अब भी वक्त है कह दो कि तुम उझसे प्यार करती हो no don't say no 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 please मैं तुमसे प्यार नहीं करती कृपिया आप रास्ता देंगे please thank you वर्शा जी कह दो कि तुम मुझसे प्यार करती हो तुम्हें कुछ भी हो जाए मैं तुमसे प्यार नहीं करती अब पता चलेगा बच्चू कौन हूँ मैं अलिका शरारती है हुआ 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 हिए तो आप ऐसे मजा करती है बहुत प्यार करती है मुझसे त्यार तो मुझसे करती हो, जो उन्से नो त्यार तो मुझसे करती हो, जो उन्से नो मरती हो मुझस पर मरती हो, जो उन्से नो इनकार में इकरार है, ये प्यार है बोलो हाँ छड़ो नना प्यार तो मुझसे करती हो, जो उन्से नो मरती हो मुझस पर मरती हो, जो उन्से नो इनकार में इकरार है, ये प्यार है बोलो हाँ छड़ो नना नहीं, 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 मैं तुमसे प्यार नहीं करती है प्यार तो मुझसे करती हो, जो उन्से नो बोल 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 सच बोल, तेरे हसी से सारी खुल गई पॉल जहाँ जहाँ जाएगी मैं आऊंगा वहाँ, भागगी कहाँ ये सारी तुनिया है गोल पीछा तेरा छोड़ो ना, बोल बिदे अब हाँ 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 अरे बाबा, बोलो ना, मैं तुमसे प्यार नहीं करती छोड़ो गुसा जाने दो, जो उन्से नो दिल से दिल मिल जाने दो, जो उन्से नो इनकार में इकरार है, ये प्यार है बोलो हाँ छड़ो ना, प्यार तो मुझसे गरती हो, जो उन्से नो देखो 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 कैसा प्यारा है समा, दिल के दिवाने मिले खुल के यहाँ तोड के दिल यू न रूठ के जा, पर न कसम तेरी दे दूंग जा ठम जाए ना दिल ये जवा, बोल भी दे अब हाँ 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 अरे जीयो चाहे मरो, मेरा पिछा मत करो मर गया तो बचता होगी, डोन से नो रो रो कर मर जाओगी, डोन से नो इनकार में इकरार है, ये प्यार है भोलो हाँ चड़ो नना, प्यार तो मुझ से गर दी हो, जवन से नो मैं बोलता हूँ, मान भी जाओ वर्ना शोलू मा चया हूँगा चिक हुँगा चया हूँगा लोगों को बुलाऊंगा लोगों सुनो सुनो जरा मेरी दस्ता प्यार में गुजरी के मुझे पे यहाँ जान मेरी लेके भागे मेरी जाँ लुट गया मिट गया मर गया हद हो चुकी करना दुखी बोल भी दे याब हाँ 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 बाबा हाँ बाबा आई लाव यू प्यार में तुम से करती हूँ मरती हूँ तुम पे मरती हूँ तुम जीते और मैं हारी जान गई दुनिया सारी I love you I love you I love you पट्टगई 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 रे सोनी कुढी देको पट्टगई रे पट्टगई रे पट्टगई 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 रे सोनी कुढी देको पट्टगई रे पट्टगई रे पट्टगई रे पट्टगई रे पट्टगई रे सबसे पहले अप्ले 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 रे पट्टगई रे अप्लेशन सप्राइज रे अप्लेशन सप्राइज रे अप्लेशन सप्राइज यह क्या हाल बना रहा आपने बिलकुल फिट वाँ तु केसा आप्लेशन बिलकुल चीको भाईया ठीक है बिलकुल थी एक तम फिट भाईया बात कहा है भाईया अच्छे मैं तो सर्क जरूरी बात कहने आया कही है अभी केसी है भाईया सब ठीक है अच्छे बात यह है कि क्या बात अभी है तुझा शाम कमत उसे बात करता भाईया अब ठरीका है होटल द्रीम्लेंग ठीके रात का खाना साथ में खाएंगे हुआ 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 देखिए मैं उनका भाई हूँ मेरे लिए कोई मैसेज छोड़ गया है वो मैसेज इसे कैसे जा सकते हैं कोई मैसेज नहीं कुछ नहीं हो सकता है कोई जरूरी काम आ गया हो कहीं अचानक जाना पड़ा हो लेकिन उनको मुझसे कोई जरूरी बात करनी थी तो फिर फोन कर लेंगे आपका फोन है बंबई से अलो अलो अजय बोला है बेड़ा मैं आशोक आप यह कैसे हैं आप बिना बताई चले गए बेड़े मुझसे एक बहुत जरूरी बात करनी है आप बोलिये सुन राजय मैं परिशान हूं बहिए बात क्या बताईए ना आजय है आप यह बोलिये हाँ हलो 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 यहीं से तो फोन आया था उनका बंबी से? हाँ कुछ कहना चाहते थे लाइन कट कही हम यह बता कर तकलिफ नहीं देना चाहते थे बस अकेली भावी बही आ जाएंगे हो सकता किसी जरूरी काम के लिए भार गया हूं मैं पता लगाता हूं सब ठीक हो जाएगा और उनके आते ही हम दोनों मिलकर इतना डाटेंगे कि उन्हें याद रहेगा चीक है थैंक यू कुपता अंकल आट तस दिन के लिए दिल ली गया है मैं लंबे टाइम से उदर काम पेता साब अभी कुछ दिन से अशोक साब बहुत परिशान रहता था पर हमको यह से सुनने में आया साब कि अशोक साब और बलवंत राय साब मिलकर कुछ दंदा चालू किया था वह तो हमको नहीं वालू मगर हमको तीन मैने का पगार देकर छुटी किया साब मैं कितनी बार कह चुका हूं कि मिस्टर राय कोई मामूली आदमी नहीं वह अशोक महरा जैसे कई आदमियों का भला करके भूल जाय करते हैं फिर भी मैं उन्हें याद दिला दूंगा वैसे दो मेने तक उन्हें सांस लेने की फुरसत नहीं कहिए जी उस दिन जब वो मुझे मिले बहुत परिशान थे कामले वो पोसले साब मेरे सर पर चड़के बैठा है वो जो जुलूस का परमेशन दिया था ना वो कैंसल कर दिया है वो काफी परिशान थे दो दिनमाज उनका फोन भी आया फोन पर भी मुझे यही हाई सर्टाणी की पार्टी कैसे रहें बहुत अच्छा यार वो राणी आया था आया था अपनी पीवी के लिए वही लांड रखी च्योली सटापलू और भोसले साब साथ ले गए अच्छा और अपने राने साब है ना बेचारे जलके राख हुए Will you listen to me, Inspector? आपकी कहानी मैं सुन चुका हूँ मैं कोई कहानी नी सुना रहा है, Inspector, मैं तो मैं तो एक रिपोर्ट लिखाने आया था कि आपका भाईला बता है यही ना मेसिंग स्कॉाड के इंचार्ज मेस्टर पाटल है आप अपनी रिपोर्टों को लिखवाईए पुझे और भी बहुत सारे काम करने है चला ना आपका काम मैं देख रहा हूँ, Inspector आप शायद यह भूल रहे हैं कि यह वर्ती, यह कुर्सी आपको हमारी सुनने के लिए मिली है आप यहां बैठे हैं हमारी लिए और यह तरीका आपका हमसे बात करने का साहिब, यह इसमय लड़का है इसके लिए बोला था ना क्योकल कालेज के लफड़े में था अड़ाई कामर घराब ज्यादा करता है उस अधा साला अपने को कानून सिखाता है नसे, एक चिली में तो इस चोट को अपने दिल और दिमाग पर कायम रखना कल यही आंसू, क्रांती का सला बनकर इस मुल्क की सारी गंदगी को बहा ले जाएंगे ऐसे पुलीस वालों को तो बीच सड़क पर गोलियों से भून देना चाहिए हम, आइडिया तो अच्छा है मैं मजाक कर रहा हूं मजाक? बिलकुल नहीं सोच रही हूं गोलिया चलाएगा कौन? मैं चलाँगा, मैं दो घंडे पुलीस टेशन में बिठा रहा ना बातकरने की तमीज ना जिम्मेदारी का अहसास और ऐसी लोग हमारी इफासद करेंगे बहुत सुरक्षत है हम लोग यहां अब छोड़ो भी यह गुसा अच्छा बताओ जहां वो काम करते थे वहां से कुछ पता नहीं चला कोई बलवंधराय के साथ काम करते थे उन्हें मैं तीन दिन से मिलने की कोशिश कर रहा हूं पता चलाँ उन जनाब के पास सांस लेने की भी फुरसत नहीं बलवंधराय वो राय इंडिस्ट्रीज के मालिक उनसे तो तुम कल मिल सकते हो आप लोगों का प्यार आदर और सत्कार देखकर मेरा दिल भराया मैं जानता हूं के इन बच्चों को पैसे और हमदर्दी से ज्यादा प्यार की जरूरत है लेकिन मैं शर्मिंदा हूं कि वो प्यार वो समय मैं इने नहीं दे पाता हूं और मैं आप से क्या कहूं? कोहले मेरी तरफ से ये पाच लाक रुपया एक चोटी सी भेंट इस संस्था को थेंक्यू सर थेंक्यू सर थेंक्यू एक्सक्यूज मी सर येस मैं अपने भाई अशोग महरा के बारे में कुछ बात करना चाहता हूं कम भाई अशोग हमारे साथ काम जरूर करता था लेकिन कुछ महिनों से हमारी उसके साथ कोई डिलिंग्स नहीं हुई पता नहीं पुलिस में डिपोर्ट दर्ज करवाई तुमने हाँ मकर मकर जानता हूं हमारी पुलिस में बस मैं कमिशनर साथ से खुद इस बारे में बात करूँगा यू डॉंट वरी थैंक्यू सर् क्या सालाथ तुम लोग अमाल में वो पहला माफिक जनना तानी रहा क्या आक लोग खरीटा दाइम रोता है बोलता है सालाथ तुम लोग को माल में दमिच नहीं है क्या बात है डेगा सर खुछ नहीं सर वह माल के बात कर रहा रहा सर वेरी गुट माल सर एक्सिलेंट कंडिशन सर सर गुजरात में आपका माल का वाट दिमांड थोड़ा सप्लाई पड़ जाता मदा जाए मुश्ताक का क्या हुआ सर उसको अंडर का लिया क्या मतलग सार सारे साथ वोट नीचे जमीन के लिटा दिया घड़ा होगा तो भी मुंडी बार निका सकता देखा उची आवाज में बात मत किया करो यह सर शोर हमें पसंद नहीं ना सर, ना सर सराम साथ, चल्चे तिल्की के लिद तिल्की झाल झाल कि मेरे बड़े बाय शुक महरा हैं यह अकसराय करते थे नहीं जी यह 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 नहीं आथ आअथ जी यह नहीं पता कहीं देखाओ जी नहीं छाफ पिलाओ गए अब गलत आदमी से बात कर रहे हैं तुम्हें तलाश आजानां किसे की जानताओ जानताओ आप जानते हैं अशोक महरा मेरे भ्हया पैसे बैसे कितना है आप मेरे भहिया को किसे जानते हैं इतने से से क्या होगा मैं और ला दूगा पहले ही तो बता मेरे भहिया का है चला हाँ मेरे सार कमान कमान पारि आपन दूर आपसे मेरे पठधे से लडवा चला हाट हवा आने दे येले भया तुमारे पैसे ये खेलर एएवा लड़ा ये शेर है शेर वह बबर शेर है जाने तेरा पठा जीता, तो दस का चालिस का भाव दूंगा. और अगर मेरा पठा हारा, तो मैं दस का तीन सो दूंगा. ढंदर. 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 चलो, तयार हो जा. ये क्या हो रहा है? केल हो रहा है, गेम. मुझे तो पर लगा रहा है पंद कर ये तमाशा वर्ना कुछ नहीं मिलेगा मुझे मारने से कुछ नहीं मिलेगा उसे मारो तो पैसे मिलेंगे मैं नहीं लड़ूँगा किसी कीमत पर नहीं अपने भाई के लिए भी नहीं मैंने तुम्हें कहा न कल और पैसे ला दूँगा कल कल किसले देगा है तरकार आज की बात करो अभी की आज की नो प्राव्लम जैसी तुम्हारी मर्जी मुझे मालूम है तुम जीतो गए तुम एक अच्छे बॉक्सर हो बताया मुझे अशोक ने बताया था और आशी बाते मैं भूजता नहीं हो अल द पिस्ट ए ए ए ए हुआ ए इए ओनेलेशद बनधानी union भूल दॉक्ती ज्व म्हार एो। अजन खिरी纜री कोलम tutte गए कि ने स्कसी मीजरी, मेंजरी, मेंजरी, मेंजरी भूुँए, मेंजरी लूँए, मेंजरी पाइस रूपर बगे आपी कहीं का नहीं रहा जिनोंने करजा दिया था वो जान के पीछे पड़े थे उसकी और वो अपनी जान बचाने के लिए हमारे साथ हो लिया मतलब काम करने लगा हमारे साथ लेकें वो तो मिस्टर बलवंत राय के लिए काम करते थे I know, I know, बलवंत, मिस्टर बलवंत राय हम दोनों ही साथ काम करते थे उसके लिए अशोक का सारा करजा चुकाकर उसने खरीद लिया था उसे और अशोक की कंपनी के यार ने अपना दंदा फैलाने लगा कैसा दंदा मौत का दंदा द्रक्स नशीली दवाईयों का बहुत बड़ा डिस्टिब्यूटर है बलवंतरा है यहीं इसी जगा उसका लाखों का माल जमा होता है क्या कह रहे हो तुम तुम्हारा भाई भी सच्चाई से गवराया करता था बात हो बस बलवंतरा है मैं मैं इस दलदल से बहार निकलना चाहता हूँ और फिप मैं अपी मैंने तुम्हारा कर्ज भी तो दार दिया है कजसर इस बन्तमना जआ है मैं मेरी रायमान Military ड्लत्रा करता है मैं रायमान को ौश दिनों के लिए वह कहीं चला गया मुझसे बुला भाई से मिलने जा रहा हम हो मुझे मिलने आये थे वह लेकिन क्या वो फिर तुमसे मिले नहीं मिला मिला एक दिन इसी जगा फिर मिला इस जगा और कोई जगा भी तो नहीं थे मिलने की यहीं दुनिया थी हमारी यहां के बाश्शाह थे हम मुझे अच्छी ज़रा याद है मैं यहां बैठा था वो वहां जहां तुम बैठे होगी ए बखवाइश करता है जो हाँ अच्छों उगलिया एग एसी नहीं होती है तुम आजय को नहीं जानता मेरा भाई जरूर आएगा मैं यहीं से कॉल बुक किया मैं उसको बोलूगा बोलूगा बेठा मैं बहुत परेशान हूँ परेशानी सुनके हो तोर के चलाएगा च्छों पाबू आपका काल लग गयाहाएगा इस जगह मेरा को मैं बंबाई से वहाँ हूँ देखो हलो तुसुर रहा है ना बेटा मुझे तुसे बहुत जुरूई बात करनी है बेटा मैं बहुत परेश्य है कि अज़ेगा अशोग को छोड़ दा बतो वो पेटी कहा है नहीं मलवंतरा है वो कागजात तेरी गुनाहों के सबूत अब तेरे चेहरे से शराफत का मुखोठा बहुत जलत उतर जाएगा अगर तो अशोग ने पेटी के बारे में बता दिया है तो तो मारा गया होगा और अगर नहीं बताया है तो लटका होगा जिन्दगी और मौत के बीच चलो ले चलो मुझे पहिया के पास अब तेरे मुख्य का जवाब माई दूगा आजा तो इस साला पीस में नहीं आएगा सब साला अपनी अपनी जगह से इसकी मौत का तबाशा देखना ताले का खून बाद करा मैं ना इसका खून भी ठंड़ा करता हूं मैं सुने अपना कि छॉवीं, लगा जॉवीं, लगा फ्नी वहाँ, लगा फ्रॉपक्टान जगाने, लगा चॉपक्टान लगा खालेद। झाल ए घाल ठाल, ए wाद चट показ! यह कर दोप होज That य हं किट रखरेश il 102 词। वth democracy the 59 Sa de एचल ! एच्छ! एचल ! एचल ! एचल ! एचल ! बास्ट हम ! कानून को समझ के रखा तुम लोगों ये यही आपका कानून है इम्मत है तो जाहिए पकड़ लाइए बलबंद्रा को ऐसे किन्ट आपका रखा मेरे भाई को खाम खा किसी बड़े आदमी का नाम बीच में मतलो कोई सबूत है तुमर बस सबूत तो आपके सामने उठा लेगे उठा लेगे उस आदमी को सबूत बिल जाएगी उसकी लाश बैट के पंच नामा करना मैदल देगी सरकार आपको ज्यादा होश्यारी मत दिखाओ हम पुलीस वाले जख मारती है पुलीस उतार का फैक तो यह पर्दी अब बैंड लो बर्वंद्रा का पट्टा अपने पहल पर्दी का रॉब इन्ही के हाथों को बात सकते है तुम्हारी हत करिया बलवंद्रा के नहीं जाकर दू मेला नाम के सामने तल्बे चाटना पोटिया फेकेंगे पोटियां अच्छा कर रहे हैं, इंस्पेक्टर, बहुत अच्छा कर रहे हैं, तुम्हें, बहुत तरखी मिलेगी तुम्हे, मैंनल्स मिलेगे, अरे भाग कर का जारे हैं, बाग सुरा मेरे, I will drag you to the court, you you gotta pay for this बैरिस्टर प्रमोशर अरण गुपता, जो हर तबके के लोगों की समस्यां सुलजाता आ रहा है जिसके पास बड़ी-बड़ी कंपनीज, स्टेट और देश के मसाले आते हैं, उसे अपने घर के मामली की खबर नहीं अशो गायब है, और किसी ने मुझे बताय तक नहीं आप देली में थे, इसलिए मैंने सोचा कि क्या सोचा तुमने, कोई केस के मेरे लिए बच्चों से बढ़कर है, फोन कर सकती थी तुम मुझे अंकल भावी ने तो कहा था, लेकिन मैंने ही आपने जरूरी नहीं समझा क्यूंके अब आप बड़े हो चुके हैं और कल रात यह जो आपने समझदारी पुली स्टेशन में दिखाई, यह आपको कानून के किस लपेटे में ले लेती इसका अंदाज है आपको अगर मैं यहां नहीं होता, तो यह विचारी तुम्हारी जमानत के लिए कहां-कहां हाथ पर मारती अंकल मैं आपको सब कुछ तो बता चुका हूँ, इंदू, चाहि ले ओ, डाई अंकल, आप मेरी बात का विश्वास क्यों नहीं करते, मैं सच कह रहा हूँ, बलवंत राय बहुत-बड़ा स्मगलर है, भाया उनकी कबजे में है, उनकी जान को खत्रा है, हमें जलते-जलत कुछ करना चाहिए नहीं तो तुम उस शराबी की बातों पर यखीन करते हो, जिसे तुम जानते तक नहीं हो, जबकि अशोक तो हमेशा बलवंत राय जी की तारीफ करता रहता है, और उन्होंने कई बार अशोक की मदद भी किये, मदद की है, मदद क्या वो ते एक साचिश थी, भाया को चाल में भसाने की, किसकी बाती करें तुम, नहीं कुछ नहीं, देखो अजय, अशोक के लिए मैं कुछ कम परेशान नहीं हूँ, बेटा है मेरा, उसे तलाश करने में मैं कोई कसर नहीं छोड़ूँगा, मगर तुम जोश और जजबात में आकर को ऐसा कदम मत उठाना, जिससे मामला उलज मैं आगया हूँ, सब ठीक हो जाएगा, अशोक जल्दी आजाएगा, हूँ, सब को दीख लिया, मैंने, सब को, वक्त पर कोई काम नहीं आता वर्शान, कुपत अंकल कहते हैं, कमिशनर से बात हो गई है, इंक्वाइरी हो रही है, चांच कर रहे हैं, कुछ नहीं, बस एक मह मैंने से यही तमाशा देख रहा हूँ, मैं, पता नहीं भाया के साल में है, क्या पीत रही होगी उन पर, वर्शा मुझे उनकी चीखे सुनाई देती है, उन्हें मेरी जरूरत है, और मैं कुछ नहीं कर पा रहा हूँ, बलवंतराय, हाँ, मैं बलवंतराय से मिलूंगा, मेरे ख्याल से तुम्हारा इस फक्त बलवंतराय से मिलना ठीक नहीं होगा, पहले गुपता जी से बात करो, मुझे किसी की जरूरत नहीं, वर्शा, जो करना है, खुद करूँगा, मुझे कुछ नहीं होगा, मुझे कुछ नहीं होगा, मुझे कुछ नहीं होगा, मैं अपना ख्याल रखूँगा, वाजा, आम सो वरीद, मुझे को, मिस्टर राय, हमें बहुत खुशी हो, इस साल भी आप चुने को, थैंक यू, ये तो आप लोगों का प्यार है, वर्ना मैं किसका बिल हो, मिस्टर बलवंत राय, आप से कुछ बात करनी है, मुझे आप से बात करनी है, कल ओफिस आ जाना, कल नहीं अभी, एक्स्क्यूज मी, अश्या, इस तरह पार्टी में आकर बहुत, मेरा भाई कहा है, वो आया नहीं अभी तक, मैंने तो मोहले से कहा था कि कमिशनर से, इस से पहले कि मैं शरीफ लोगों के बीच, तुम्हारा तमाशा बना दू, शराफत से बता दो मेरा भाई कहा है, बिटर अनीव को भीजना देखो अजे, तुम्हें कुछ गलत फहिमी हुई है तुम्हारी उंची शक्सियत और शरीफाना लिबास के पीछे छुपे शैतान को मैं पहचान चुका हूँ नहीं अजे, तुमने अभी मुझे पहचाना नहीं, जो जिन्दगी मुझे से टकराती है, वो सिसक सिसक कर तम तोड़ती है ये गीदर भपकियां किसी और को देना बलवंतरा है, अगर मेरे भाई को कुछ हुआ, तो मैं तेरा वो हशर करूँगा, कि तुझे अपने पैदा होने पर अप्सोस होगा और तेरे ये बाल तो कुट्ते, जिन्हें देखर तुने भॉंकना शुरू किया है, ये उस वक्त, तेरे आस पास भी नजर नहीं आएंगे, यूग अगर कल सुबह तक मेरा भाई भावबस नहीं आया, मैं तेरा खुट पी जाओंगा, साले, मैं तेरा खुट पी जाओंगा ले जाओ इस गुंडे को, पताने कांसे तारूपी करा जाजाजे अगर चोड़ा मुझे छोड़ा था जाओंगा करा जाओंगा सब हो चाहँ़ा करे झाले, बस्तुला छाँ पीदी, कम ही आया, पीदी आयाँ़ पीम करे करें दूग पहाँ सितने कमीने का कुट्ते हैं éc interact है क्या गता है कमेशनर साहभ है मेरा दो ही अब सब्सक्राइब आप रहाए इस यहां के पुलिस कमिशनर है क्या बत है तब भी पुलीस कुछ करने को तयार नहीं अब आप भी बताइए सर, मैं क्या करूँ, कहा जाओ कौन है वो, क्याना मैं उसका पलवंत राय, यह भी उसी की आदमी थे देखो, तुम्हें बहुत चोट लगी है, किसी दवाखाने में जागा यहाओ मेरी जान नहीं लेंगे, सर, आप यह बताइए, कि आप मेरी मदद करेंगे, ना मैं कल ही, A.C.P. भुंसले से बात करूँगा, कि वो इस मामले की पूरी जाँच करें जाँच करेंगे? यह जाँच और कारवाई का नाटक पिछले एक महिने से देख रहा हूँ वहाँ मेरे भाई की जान खत्र में है, कभी कुछ भी हो सकता है, और आप कहते हैं जाँच करेंगे? Come on, Commissioner, this is your job, your job, Commissioner. Look, Mr., police के अपने कायते और तरीके होते हैं, हम किसी सबूत के बिना किसी के खिलाफ कारवाई नहीं कर सकते हैं, चलो, driver, फिर भी तुमका लेसी भी बहुत्षले से मिलने ना. अब ये शहर रहने की लाइक रहा नहीं, तुम्हारे भाया के आते ही, हम लोग कही दूर चले जाएंगे, जहां शान्ती हो, मेरी आज भी गुपतांकर से बात हुई, वो Commissioner सबसे मिले थे, उन्होंने कहा, तुम्हारे भाया जल्दी आ जाएंगे, और कह रहे थे, तुम्हारे परिशान ना हो, तो क्या करूं मैं, हाथ पे हाथ रख कर बैठ जाओं, किसी का क्या गया है, भाई मेरा खोया है, मेरा, कोई कुछ नहीं करेगा, कुछ नहीं करेगा कोई, अंदे बहरो का शहर है ये, पथे रहें सब के सब, यह तो बस सर फोड जा सकता है, एक महिने से, एक महिने से पागलों की तरह घुम रहा हूं मैं, पागलों की तरह, हूँ, एक बस्त भो है बिया नहीं? अजै ¿ ॉआज भॉ पागलों की टास्ति अprotने है चकान लो बाहिए जाकर बाहिए चकान लो जाकर बाहिए कि अज़कर अपर दो जो कागत चोथा के रखाता वह अपन को मिल गया है बोलो तो सारे को अंडर्गां कर दूं कि अालो एड़ करते लोग का अपने पाइसे मेलने कि अपने उड़ से ने कि अज़ को यज़ कि ऑरें ड़ कि अज़ कि वुआं भाइसे, पाइसे, जर समय को तूएज कि अलाओ मैं तुम्हारे जोश की तारीफ करता हूँ अगर मेरे भाई को कुछ हुआ, मैं तुझे जंदा नहीं चोड़ूगा सेंट्रल पार्क में तुम अभी अपने भाई से मिल सकते हो बहुत जोश है ना तुम में अब वही जोश तुम अपने भाई तक पहुचने में दिखाओ इसनु भी, अलो, अलो अजे, अजे अजे, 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 अजे अजे, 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 अजे कर दो लुझ थ सम्हें। मेरे भाई को बलंद रहा है और कोई सुन रहा है मेरे भाई को मार कर भेग डाला कोई सुन रहा है क्या मेरे भाई को मार कर भेग डाला मेरे भाई को मार कर भेग डाला और हम मर के हो क्या है सब के सब मेरे भाई को मार कर फेकला है मुआ बंदा भाई को बार अंकर भाई को मार्तिया और तुम बोल खांज रहा अंकल, उनकल को मार कर भेग दिया मैं क्या करों, उंकल? मैं क्या करो? चल दियां, उंकल उंकल, उंकल जल दियां मैं आ रहा हूँ महीं बरुखे रो हुआ युआ इंदू इंदू अपनी आपको संभालो, इंदू हाजे हाजे का क्यो अरुआ इसके अ वह कर दो ने अपने भाइ का कोन किया है कबोल कर यह कुछ भी कर सकते हैं जैसा भी चाहता है ब्यान देदो उसे मुझ पे भरोसा रखो मैं हूँ ना अधालत में मैं तुमारी मदद करूँगा ओके मुझसे कहो बलो जाओ पेशीर खान जाओ किसी नाटक कंपनी में बढ़ती हो जाओ वहाद तरकी मिलेगे तुम्हें अच्छी एक्टिंग कर लेते हो यह एक्टिंग कैसी लगी रिश्वत खोड़ी और मकारी ने तुम लोगों की जिसम में मा के दूद के असर को खतम कर दिया है खोकले हो तुम सब के सब बहुत पश्टा होगे इंस्पेक्टर अगर तुमने मुझे जिन्दा छोड़ दिया तो बहुत पश्टा होगे मिलोड मुल्जिम अदालत का वक्त जाय कर रहा है जबकि तमाम सबूतों पैयानात और इन्वेस्टिकेशन रिपोर्ट्स के मताबिक ये थाबित हो चुका है कि मुल्जिम नहीं मकतूल अशोक मेरा का कतल किया है ये मासूम चेहरे वाला अपराधी केस कोल जाने की कोशिश में बल्वन्त राई जैसे नेक इनसान पर जूटे इलजाम लगा रहा है इस एक कटगरे में खड़े होकर इसने कानून और अदालत की भी तोहीन की है अब मैं एक ऐसे एहम गवा को पेश करने की अजाज़त चाहता हूँ जिसका इंतजार इस अदालत को पिछली दो तारीखों से है खास तोर से मुल्जिम अजय महरा को अजाज़त है श्री प्रमोच शरन कुपता को पेश किया जाए ये वो नाम है मिलोड जिसे किसी तरुफ की जरुवत नहीं जिनका नाम कानून की दुनिया में बड़ी इज़त से लिया जाता है जिनोंने कानून को कई नए आयाम दिये हैं कई बहतर मिसालें कायम की मिस्टर कुपता इस केस से मुतलिक जो बाते हैं को आप अदालत को बताए मख्तूल की बीवी मेरी भान जी है इसलिए मैं इस परिवार के बहुत नजदीक रहा हूँ अशोक और अजय में जगड़े तो अकसर हुआ करते थे मगर इसका अंजाम कतल तक पहुँचा गा ये मैंने कभी नहीं सोचा था जब साथ नवेंबर को अजय का मेरे पास फोन आया कि उसके हाथों अशोक का खून हो गया ये क्या कह रहे हैं आप तब भी मुझे विश्वास नहीं हुआ लेकिन जब मैं वहां पर पहुचा तो मैंने देखा अशोक की लाश लिये अजय मिलोड अजय चाहता था कि मैं उसके किये पर परदा गाल दो जूट बोल रहा है वक्वास कर रहा है येस मिलोड इस इन अप्सलूट लाई ये बहुत बड़ी साधिश है इस अ कॉंस्पिरसी तो फ्रेम अजय आप समझते क्यों नहीं अजय बेगुना है देखें मिस आपको जो कुछ भी कहना है विटनिस बॉक्स में आपकर कहिएगा ना यू प्रीज सिट आउग अजय आप ये क्या कह रहें अंकल बगवल से तो डरी है जज साब अब इनके बातों पर एकिर माज कीजिए ये जूट बोल रहा है बेक चुका है ये भी जज साब खरीद लिया इसे भी बलवंदरायने मिले हुआ है सब के सब मिस्टर गुपता क्या आप उस बात पर रोष्टनी डालेंगे जिसके वज़ा से ये कतल हुआ मिलोड ये बात कहते वे मुझे बड़ी शर्म महसूस होती लेकिन कोई भी पती ये बरदाश्ट नहीं कर सकता कि उसकी पत्नी के किसी गायर मर्द के साथ संबंध हो अदालत को सब कुछ साफ साफ बताईए मिस्टर गुपता मुल्जिम अजय और उसकी भावी के बीच ना जाए संबंध है गुपता गुपता जाए संबंध है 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 तो अज़ाए संबंध है जाए संबंध है आए जाए जाए संबंध हालात और बायानात को मत्य नज़र रखते हुए ये अदालत मुल्जम अजे महरा को ताजी राते हिंद दफा 302 के तहट मुझरिम करार देते हुए उम्र कैद की सजा सुनाती है ये भगवान कैसी पापन है ये देखने में तो बड़ी भोली लगती है देवर तो बेटे के समान होता है ये तो वाकई समाज के नाम पर कलंग है इसे तो दूब बरना चाहिए आयरानी कैसा जमाना आगया छी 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 अरे ऐसी औरत को तो समाज से बाहर निकाल दाना चाहिए हाँ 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 इस औरत को समाज में रहने का कोई हक नहीं देवर के साथ इसा रिष्टा छी भावी तो मां के समान होती है घोर कल यूग आ गया है ऐसी अवरत को ढूपकर मजा आ चाहिए अरे यह और नहीं डायन है गाएं भाई के हाथों भाई का खूंद करवा दिया मुल्जिम अजय और उसकी भावी के बीच ना जाए संबन दिया मुल्जिम अजय और उसकी भावी के बीच ना जाए संबन दिया मुल्जिम ना जाए संब करदा ना जाए संबन दिया झाल मुल्ड़ो मुल्ड़ो मुल्च झाल झाल यह ख़त अजय के नाम छोड़ दें है अजय इस जालिम दुनिया में ऐसे नाजुक मूड पर मैं तुझे अकेले छोड़ कर जा रही हूँ मुझे माफ कर देना अगले जनब में मैं तुझे अपने कोक से पाना चाहती हूँ ही कर्स तुझे उतारना होगा भगवान तेरी रक्षा करे हुआ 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 है हुआ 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 ह हम तुम्हारे साथ है अजय इस लड़ाई में हम तुम्हारा साथ देंगे मेरी इस देंगी है जिसे से लड़ाई नहीं गरांavana सकती व un thnya के सामने तुम्हारी नहीं आके लड़ूंगा मैं डूशी Hahaha क्या बात करता है रिपा चैदा है और अपना मानने से इनकार है जिन्दगी बड़ाई इत्र को माधकर है तेरे जैसे इश आडोंदी के काम आ ठीक कहता है मित्वा, बल्वंत्राय जैसे दो-चार को मानने से, मैं तो कहता हूँ, हमारे सारे पाप धुल जाएंगे, फिर नया लाइफ शुरू करते हैं, और बिल्कुल, अपने अपने किसी कौने में जाकर सटल हो जाते हैं, तुम लोग समझते क्यों नहीं, अजे, अब म हमारी इस लड़ाई में शामिल होकर हमारी जिन्दगी के कुछ माइने निकलाएं, अब जिद मत करो अजे, हाथ मिला ले दोस्त, हाँ कल रात के तूफान से जेल को आने वाली कच्ची सडक, वही बाहरी रास्ता, वो बंद हो चुका है, उसमें जेल की चंदगारियां भी भर्च चुकी है, वाडर ने का है कि कुछ खेजियों को ले जाकर रास्ता साफ करवा दो, तो हमने चारों का नाम लिखवा दिया है, ज प्रहुए अरियों ! झालिडलो ! झालिडलो ! कर दो, जो खो दों सकते है यह लगला कंई एर, वो कर दो कर दो दो कर दो हुग इनका दो, है? क्यों का पत्रेंट हुट! कर दो को ब कर दोगे है! प्रुटे, तुम नियु बांबे वाशी एरिया में चोक्सी रखो और तुम कात्रे के संपर्क में रो, मुझे हर दस मिट में वाहा की रिपोर्ट चाहिए और तुम जेलर से मिलकर उनके बारे में और डेटेल्स मालूं करो और तुम ट्रेफिक कमिशनर से मेरी बात करो इन में से तीन पेशेवर अपरादी हैं जिन पर कई केसे चल रहा है, जो था, क्या ना में उसका, फिर वो अपने भाई के कात्रे केस में सजा काट रहा है जेल के बाहर उनने पाच गाड्स को इंजट भी कर दिया तो फिर उनके पास हथ्यार भी होंगे दो गंट स्नेच करके भागे हैं गाड्स से? उन ही गाड्स से? यह हैं A.C.P. जो डिसुता यह केस में नहीं के सबुन कर रहा हूं डेटस इंफॉर्मेशन क्या? सर वो शक्ति मंट रख लेकर पोखरन जंगल की तरफ गए है जेल से उन लोगों की तस्वीर आई है और कोई डिटेल? नो, सर वहाँ मेरे भाई की जान खत्र में है कभी कुछ भी हो सकता है और आप के अधे एजांस करेंगे कमार कमिशनर, इस याँ जाब याँ जाब कमिशनर वोखरन जंगल अगर ये लोग बंबई शेहर के इतना नजदीक पहुच गए है तो जाहिर है सर कि शेहर में घुसने की कोशिश करेंगे और हमें हर हाल में इन तो आई आई शाला अंदा है गया लिख जालेगे तुमको ये क्या किया तुमने तला में अतिवाल तोड़ दिया एए अगर निकल तॉम क्या मतलब इसका जिसे अपनी जान प्यारी है वो ये जगा पौरन छोड़ दे क्योंकि कुछी तेर में सब चलकर राख हो जाएगा अगर क्या प्यारी प्रॉब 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 अगर क्योंकि क्यों प्रॉब बुब क्योंकि अपना संदल क्योंकि र्रॉब तॉब हो! कंब गुल यहाद मुई समर्गी जवराओनी, में में इत्वाओन। जवराओन। नहीं, बस। खाओ इसे। नहीं, खाओ इसे। मैं मर जाएगा। बलवंतराय के कुत्ते। तुम लोगों के जहरने ना जाने कितनी मासूम जाने ली हैं। ना जाने कितने घरों को उजाडा है इसने। खाओ इसे। अलो अलो बलवंतराय कौन? कौन है? सलाखों के पीछे मैंने एक-एक दिन, एक-एक साल जैसे काटे हैं बलवंतराय अब मैं आने वाले 24 घंटों में तुम्हारे 24 टुकड़े करके हर टुकड़े का अलग-अलग अंतिम संसकार करूंगा। तुम्हारा ये कैपटन डेका काट जहांपर तुम्हें अपना करूरों का माल तबाह कर रखा था वो सब जलकर राक का धेर बन चुका है। टैका और तुम्हारे दूसरे पालतो कुत्ते उन सब की लाशे भी तुम्हें यहीं इराक के ठेर में मिल जाएंगी। देख आजे चिंता मत करो तुझे और तेरे बागी बच्चे साथियों को भी 24 घंटे में मैं उनी के पास भेज दूँगा। जया नम में यह बाता रहा दूँगा। आजेए! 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 बता लगाओ के इस शहर में इंद्धाशी का कुरिष्टेदार है। क्या? अगर है तो मुफ्ती में वहान निक्रानी रगा। ओ नो! समझे? आप बेफिक्र रही है। हमने पूरी तयारी कर लिये। वह जल्दी ही पकड़े जाएंगे। नहीं, नहीं! मैं बंदवस्त किये देता हूं। उन्होंने मिस्टर रॉय को 24 घंटे गंदर मारने की धंकी दिये। मिस्टर राय? मिस्टर बलवन्त राय बहुत बड़े बिस्नसमेन है। पिसुद्र, मिस्टर राय को मारने की धंकी पुलिस डेपार्टमेंट को चैलेंज है। वो सिर्फ यह समझते क्या है। बलवन्त राय को नहीं, उन्होंने पुलीस को ललका रहा है, पुलीस को। आप इत्मी नान रखिये सर, वो बहुत जल्द पकड़े जाएंगे। चौबीस घंटे उनके लिए बहुत कम हो सकते हैं, लेकिन हमारे लिए बहुत ज्यादा है। मुझे तुम पर पूरा भरुसा है, डिस्तू सर, बलवन्त राय की सेक्यूरिटी का बंदबस भी तुमी करोगे, ओके। एक मामूली छोकरा, आधी रात को फोन पर, मुझे बलवन्त राय को चौबीस घंटे में मारने की धंकी देता है। कैसा लगा? सर, हमसे बहुत जल्द पकड़ लेंगे, हमारी पुलिस तुम्हारी पुलिस, तुम्हारा कानून तुम्हारी तरह! सुलमन, अपने कुछ आद्मियों को कुपताजी के घर पर लगा दो। कामरान, सारे शहर में जाल बिछा दो। जहां भी छपाओ, उसे ठूंड निकालो। जिन्दा मिल जाए तो ठीक, वरना उसकी लाश ने कराना मेरे पास। कामरा प्यासी जवानी है, रात तुफानी है हाँ, प्यासी जवानी है, रात तुफानी है प्यासी रात ये प्यासी ना भल जाए ये पल जीले, ये भर जीले, जिने दलेले मज़द दिल में है हल जल, सीने में दूपा सासों में आदिया, गोरे गोरे अंग से मेरे छलकी छलकी मस्तिया, पल पल दिल के धरकन बढ़ते जाए खुसन कचड़ के इस दरिया में दीवाने आठोब जग आना तब की जवानी है, रात तुफानी है, प्यासी जवानी है, रात तुफानी है प्यासी राती ये प्यासी ना दल जाए ये पल जीले, ये भर जीले, जीने दलेले मज़द हया झाल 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 चम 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 बादल बरसे एतन बदंजले धक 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 दिल योधर के कोई पस न चले नस नस में कोई जहर चड़े अब ना कहीं चैन मले खर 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 कापू में मुझे बाओं में भर ले उसने भी प्यासा इश्क भी प्यासा प्यासा ये समा इस मौसम में आग लगा कर आग से आग बुझा बुझा ना प्यासी जवानी है तकती जवानी है जलती जवानी है प्यासी जवानी है प्यासी जवानी है तकती जवानी है जलती जवानी है प्यासी जवानी है जलती जवानी है प्राइए झाल हुँ, हुँ! मुल्जिम अजय और उसी भावी के बीच ना जाए संबंत रहे कामडे को देखो कहा गया है गेट खुला छोड़कर कहीं भी चला जाता है लक्षमी लक्षमी रोपना दरा एक बनट सर गुपताजी कहा है यही गुपताजी है यह गुपताजी सर जो इस घंटे का टाइम दिया था आठ घंटे में डेका और गुपताजी गए बाकी सोला घंटे में मैं और आप एश्कुजमी राशाब आप है एसीप जो डिसूजा परधान साब ने यह केसी नी किस पूट किया है एसीपी मिस्टर डिसूजा हो क्या रहा है इस शहर में? चार खोनी जेल तोड़ कर भागते हैं और लाशे बिचा कर चले जाते हैं आखिर आपकी पुलिस क्या कर रही है? देखिये, पुलिस अपनी कारवाई कर रही है. फिलहाल हमें आपकी सिक्यूरिटी को एहमिय देनी है. और मुझे उमीद है कि आप इस मामले में हमारी पूरी मदद करेंगे. मदद करेंगे. हुलोज। हलो, मिस्ट प्रधान, स्विकिंग। ढूलो ठीकुज। सर्प्रमोट सरन गुपता की हत्या कर दी गए. क्या, कब? लगबग सारे छे बिजे. उनके साथ कुछ और लाशें मिली हैं विदेशी अठ्हारों के साथ. उनकी शनाख तभी तक नहीं हो पाई है मेरा ख्याल है वही चार है सर इसके मीचे मुझे लगता है सर इसका कोई दूसरा पहलू भी है खिलाल प्रमोद शरंगुपता विदेशी अधियार इन चारों की गिर्फतारी और बलवंत राय की सिक्यूरिटी को एहमियत दो ये सर सर आप ओफिस का बार है इस हुसा मैं आज ओफिस नहीं आ रहा हूँ मेरी तबियत कुछ ठीक नहीं है क्या हुआ सर एनिफिंग सीरियस नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है तुम्हें आने की दुरुत नहीं है अलो जस्ट मिनट मुझे फोन पर इन्फॉर्म करते रहना बलवंत राय के प्रोग्रेम्स के बारे में है ये सर मैं फिर कहता हूँ तुम लोगों से की कानून से मत खिलो कानून सोता है ये कानून बलवंत राय जैसे कमीनों के बिस्तर पर बेश दिया इसे गुपता जैसे दलालों ने और तमाशा देखा है तुम जैसे कानून के रखवालों ने कानून से मत खिलो इसी शेहर में मैं अपने भाई के लिए दर दर भटक रहा था पीट रहा था कानून के दर्वाजे को तुछे भी तो मिला था याद है याद है वो परसाद की रात जब मैं सड़क पर लहू लुहान होकर अपने भाई की जिंदगी के लिए गिरगड आ रहा था याद है और एक दिन उसी कमीने पलवंत राय ने मेरे भाई को लाश बना कर सौनक पर फिख दिया और तुम्हारे कानून ने मुझे कातल साबित करके सजा दे दी अरे लोग भाट जिसुदा साथ आप आप से एक बात पूछनी थी वो आजे महरा का निशाना बहुत पक्का है क्या नहीं कुछ खास नहीं क्यों नहीं खास नहीं मतलब गुली दाएं बाएं भी लग सकती है अच्छा आप बलवंत राय जी के या तो दाएं रहते हैं या बाएं इसलिए जी टेक केर गड़ बलस यू जी गड़ बलस में दाएं बाएं यठाएं लामो, चिर्की बंदार का करो साथ हम सब इससे बड़ी क्या खुशी साथ हम सब इससे बड़ी क्या खुशी थोड़ा मुश्कुराओ, थोड़ा गुनगुनाओ, इससे का है नाव जिन्दगी साथ हम सब इससे बड़ी क्या खुशी कोई न जाने कभू आ जाए घरी बीचर जाने की घरी बीचर जाने की क्या खुशी क्या खुशी क्या खुशी क्या खुशी क्या खुशी आपच्चर नियू बुल को जो जोटार से रहो हुआ हुआ है कर दो कर दो कर दो कर दो हजे, तुम मुझे वहाँ बुला लेते है, मैं कमिशनर के घर आ जाती है, जगह जगह पर तुमारे लिए पुलीस लगी है, तुम बाहर क्यों निकले, यहां आकर इतना खत्रा क्यों बोल लिया तुमने, भहिया भावी से मिलने आया हूं वर्शा, वो है वर्शा, वो है, यह यहां की हर चीज में है वो, कितनी खुशिया थी इस घर में, मैं, मैं तुम्हारा दर्द समझती हूँ आजये, यहां दर्द नहीं वर्शा, आग है, आग, वो कमीना बलवंतर है, जो इस तबाही का जिम्मेदार है, अब तक सिंदा है, मगर आब वो कल सुबह का सूरज नह आज ही, आज ही मार तुगा उसे, और अगर तुम्हें कुछ हो गया तो, तुम्हें कभी मेरे बार में कुछ सोचा है, नहीं अजय नहीं, मैं तुम्हें फिर से नहीं खोना चाहती, और फिर क्या मिलेगा तुम्हें अस लड़ाई से, क्या सब लॉट आएगा, क्या यहां एवेरी को आजया और फिर से बस जाएगा? .... वर्शा बात सिर्फ मेरे अकैली की नहीं है और नाहीं सिर्फ इस घर की है ना जाने कितने घरों को अज़ारा हो गा उसने, ना जroad कितनी अधोल्स जोनों कि उसने मैं मानता हूँ कि ये घर फिर से नहीं बस सकता मकर कई घर उजने से बच जाएंगे उस पर नज़र रखो समयते नहीं हूँ मेस्ट डिसूजा ने आपको बार जाने के लिए मना किया है अच्छा ठीक है मैं बाद में बाद में आखिर आप लोग ने ये तमाशा क्या बना रखा है यहां मत जाओ वहां मत जाओ क्योंकि उस चोकरे के डर के मारे मैं घर में दुबक कर बैठा रहा हूँ वो खुनी अजे महरा ना जाने आजादी से कहां कहां घूम रहा होगा और मुझे सेक्यूरिटी के नाम पर अपने घर में कैद करके रखा हूँ है पेवकुफी की भी हाथ होती है देखिये मिस्टर राय तुनिये मेरे लिए ये मीटिंग बहुत जरूरी है अगर आप मेरे लिए सेक्यूरिटी का इंतजाम नहीं कर सकते तो मैं खुद अपना इंतजाम कर लूँगा आपके दोस्त बैरिस्टर गुपता ने भी अपना इंतजाम किया था इफाज़त के लिए ये देशी हथ्यारों के साथ उसका अंजाम तो आप देखी चुके है आप कहना कह चाते हैं अजे महरा का जेल से भागने का मकसद है आपको मारना अपनी आजादी नहीं इस वक्त भी वो आराम से घूम नहीं रहोगा बलकि आप तक पहुंचने की जीत तोड़ कोशिश कर रहोगा यह जानते हुए भी कि आप पर हमला करना उसके लिए खुदकुशी करने के बराबर है मिस्टर राय जिस आदमी के दिमाग से मौत का खौफ निकल जाए वो कुछ भी कर सकता है फिर भी अगर आपका मीटिंग में जाना इतना जरूरी है कि आप अपनी जान जोखे में डाल सकते हैं तो आपको हमारी प्लान के मताबिक चलना होगा अशोक परदान स्पीकिंग रही है कमिशनर साब अब कैसी दवियत है आपकी अब ठीक है लेकिन यहां कुछ ठीक नहीं है साब मेरी सिक्यूरिटी के लिए आपने जो पुलिस का बंदोबस रखा हुआ है मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है मुझे एक जरूरी मीटिंग पर जाना है और आपके ये डिसूजा साब ये कह रहे हैं कि मुझे उनके साथ टेक्सी में जाना होगा और मेरी गारी में मेरी जगा कोई और जाएगा कमाल है देखे साब मुझे सी रॉक जाना है और ये मुझे खार डाना से होकर गंदी जुगियों में से लेके जाना चाहते है अब आप ही पताईए मुझे क्या करना चाहिए मिस्टर राय आपके और मौत के बीच में अगर कोई खड़ा है तो वो है मिस्टर डिसूजा मुझे ऐसा कहते हैं वही आपके लिए ठीक होगा ठीक हजाब हमारे आने तक इनका खियाल रखना कर दो करना थे पताई है वही आपके पताईए मुझे खियाल रखना झाल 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 जिसुजा साहब, यह आपी का प्लैन था, देख रहे हैं क्या हो रहा है, जाईए दर बाहर कुछ ट्रैफिक का देखिए, जाईए जाईए, जल्दी जाईए और जल्दी आईए, प्लीज अब आप क्या कर रहे हैं मोयले साहब, चुपचा बैठिए जी मैं शीशा चड़ा रहा था, अभी 24 घंटे में काफी घंटे बाकी हैं साहब, आपको क्या लगते हैं कि इस भरे बाजार में आजए आपके ओपर हमला करेगा, जी मुझ पर नहीं साहब, शड़ाप जी, बेखकूफ कहीं के चलो टैगर बीचेड़, बीचेड़ मते कर चलो कर चलो हर कर पि्रिज़ कर डरी कर दो कर रखकर ड्गे लिए कर दो मते चलो बयंए स criminal करे फर्लिजर हो करें क्यों बड़ि ऐու ए ई chrom बड़िक़्ए लुब कि अधर राओ करि UC कि सबस्द्द्द कि बड़ रहका तू निगल जा मित्वा तुम लोग पीछे कवर करो मित्वा अजे तु मेरी बात मान तू निगल जा यहां से तू जाए यहां से तू हात दे मित्वा हात दे तू जाए यहां से मित्वा मित्वा हात दे मित्वा पर दोड़ी को चलाई, हम उसे दिंदा पकड़ समते हैं सर वो भी चुंपर चोड़ दमजा, चोड़ दा वाप में जुआ चल सेक्योरिटी, प्लान्स, बुलशिट, होपलेस सिस्टम तिन दहाडे बीच बाजार में? ये शेहर अप रहने लाइक रहा ही नहीं मेरे रंड़न जाने का इंदाम करो मैं तुमसे कह रहा हूँ मोयले क्या कर रहे हो तुम जी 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 मैं खिर्की बंद कर रहा था, कई गोली ना आ जाए चलाब मैं पहले ही कह रहा था तुम सबका वही हश्र होगा जो तुमारे साथी का हुआ है तुम कानून से नहीं, मौत से खेल रहे हो तुम जिसे लडाई कहते हो, वो खुदकुशी करना है मैं किसी कमिशनर की हैसिय से नहीं एक बुजर्ग की हैसिय से तुम्हे समझा रहा हूँ अभी भी वक्त है, अपने आपको सरंडर कर दो, जितना बन सकेगा मैं तुम लोगों की मदद करूँगा हमारे लिए अपने दर्दी इस भेजे से निकाल दो नहीं तो यह भेजा निकाल दूँगा एक जरूरी सुचना, जेल से फराल चार कैदियों ने शहर में दह्षत का माहौल पैदा कर रखा है आज पुलिस के साथ वी मुध्यर में उनमें से एक कैदी मारा गया जिसका नाम मित्वा है हमारे समददा को पुलिस ने बताया कि उनकी गिरफतारी का सक्त बंदोबस किया गया है शहर से बाहर जाने वाले सभी रास्तों पर पुलिस ने पुरी चौकसी रखी है और शहर के कई चग़ों पर पुलिस के जवालों की तुकरियां त्यानात कर जी गई है पुलिस से बताया कि इन लोगों ने शेहर के बड़े उप्रोपती, श्री पलवन्त राए को जोभिस गंपे में मारने की घंपी दिए। इधर पुलिस श्री बलवन्त राए की इंफाजत में लगी है, उधर एक मश्वूर अखबार ने श्री बल्वंत राय को स्मगलर बताया है बल्वंत राय को स्मगलर बताया गया बल्वंत राय को स्मगलर बताया गया देश द्रोही हूं मैं और वो जेल से भागा हुआ खुनी इंसाफ की लड़ाई लड़ाया वो हद हो गई पगवान जाने क्या होगा इस देश का यहां एक दिन मेरी रहना चाहता लंडन की टिकर का क्या हुआ मोले, आप होँ खड़े क्या कर रहे हैं? जि क्या सोच लिया तुमने वो मुझे मार डालेगा? वो अजया इस दरवाजे से आकर मुझे मार डालेगा मेरा इस ही घर में? हाँ, मार डालेगा तो मार भी सकता है हमारी पुलिस तो सबको सबको देख लूँगा मैं और इस वर्षा की बच्ची को तो कोट में घसी जूँगा, मान हानी का दावा करूँगा उस पर, किसी को नहीं छोड़ूँगा छोड़िये मिस्टर राय, ये दावा आपके मान के लिए कहीं और हानी कारक न बन जाए फिलाल तो आपको अपनी जान की सोचनी चाहिए, जान है तो दावा भी कर सकते है, अब सोचना ये है मिस्टर राय, कि हम आपको किस रास्ते, किस रूट से ले जा रहे हैं, इसकी जानकारी मुझे आपको और आपके आद्मियों को थी, जबकि यज़े पहले से ये वहां हमार आपका इंतजार कर रहा था पूरे शेहर में दहशत पहली है और उपर से आपका ये आर्टिकल अजे महरा एक खुनी है जो जेल तोड़कर भागा है और शेहर में हो रहे खुन खराबे का जिम्मेदार है ऐसे खतरनाक और हिंसक अपराधी को आपने अपनी कहानी का हीरो बना दिया ये कहानी नहीं हकीकत है मिस्टर जिसुजा और इस सब की जिम्मेदार किसी हद तक पुलीस भी है जो एक आम आदमी को अपराधी बनने पर मजबूर कर देती है अजे क्या जानते हैं आप अजय के बारे में बस यही कि वो एक कातल है उसने अपने भाई का कतल किया है अपने भाबे के साथ उसके उसके नाप आप यही जाना चाहते हैं ना कि मैं आजय को मैं आजय को सिर्फ जानती ही नहीं बल्कि समझती भी हूँ और मैं ही गई थी उसे जेल में मिलने 19 दिसंबर के दिन और आज भी मिली थी और यह आर्टिकल मैंने जजबात में आकर नहीं बलकि पूरे होश और जिम्यदारी के साथ लिखा है वैसे आजय महरा से मेरी कोई जाती दुश्मनी नहीं है उसे गिरफतार करके एक तरह से मैं उसकी मदद ही करूँगा क्योंकि जिस रास्ते पर वो चल रहा है उसका अंजाम आप भी जानती हैं इसलिए मैं चाहूंगा कि अगर वो फिर आपसे मिले तो आप उसे समझाईए कि वो अपने आपको हो सकता है वो आपकी बात मान ले क्योंकि आप उसे सिर्फ जानती ही नहीं समझती भी है थैंक यू वर्षव भारती जिसने वाठी का लिखा था अजे की प्रेमी का है वो आज भी उससे मिली थी सर पता नहीं दिसुजा साब ने उसे क्यों छोड़ दिया अगर माय होता तो उसे रिमाड में लेता और तौम मिनट में उसे सारी बाते उगलवा लेता बेवकूफ इतनी सी बात में नहीं समझ पाए तूम जिस सुजा का फेंका हुआ पत्ता हमारे काम आएगा हमें भी तो अपनी गेम डिक्लेयर करने के लिए ऐसे ही पत्ते की जरूरत थी हलो वर्षा जी मैं जोड सुजा बोला हूँ हां बोलिये देखिए ऐसा है के पुलिस एक कार का पीछा कर रही थी और उसमें तीन आदमी थे उस कार का एक्सिडेंट हो गया और तीनों लोग मारे गए अब पुलिस का ऐसा शक है कि उनमें एक अजे महरा भी था ने ने देखिए पुलिस का ऐसा शक है हम चाहते हैं कि आप पुलिस सेशन आपकर पहचान कर से तो हलो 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 पता करो कौन से नंबर पर डाल कर रही है सर कमिश्णर के गर पे डाल किया है कमिश्णर के हलो हलो अलो मैं अजय से बात कर सकती हूं अलो बोलो वर्शा हाँ वर्शा बोलो स्पीकर वर्शा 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 क्या बात कहा है वर्शा अभी अभी पोन आयाता कि तुम ओ मैं गाट हलो हलो अजय कहीं किसी मुसीबत में तो नहीं पस गी चलो आसपास के सब थानों को खबर कर दो के प्लेन क्लोज में कमिशनर के घर को गेर ले मैं वहीं जा रहा हूं और किसी किसम किला पर वही नहीं होनी चाहिए और सुनो जहां तक हो सके कोई फायर नहीं करेगा देखो अभी भी वक्त है मेरी बात मान जाओ अगर आपको लगता है कि बलवंतरा को मार कर हम लोग कोई अपरात कर रहे हैं तो हमारे निकलते ही आप दर्वाजा खोल दीजिएगा नहीं तो सुरज धलने के पाद हम सुरज धलने का इंतजार करेंगे बेटे वर्दा ने हमें सब कुछ बता दिया है सिर्फ मैं ही नहीं हर मां का अशिर्वत तुम्हारे साथ है थिए तुम्हारे सुर्वत थिए तुम्हारे सब कर दो है तुम्हारे साथ है जजज करों पर फिए थिए तो थिए नहीं पर दिए खिए पो रुखडों, बाक्तुआ पर आपाय। आव अभाय। कोज़ wymarpाय। कर सेन्फों इाप एकारकार अज़ी ? अझय कै पृशाल ? अझय को ठीक है ? बहु़राई! बहाँ! बहाँ... बहाँ! जो लोर मँने, जच़ नच़! बहाँ! तो नच़! अच वाण वोसे, अच़! लुखे न लुखे लुखे लुखें! वक्षब, समर के! करषा! वर्षा आओ मिस्टर रजे हम जानते थे के तुम यहां जरूर आओगे वर्षा हमारे कब्जे में है यह तो खेल है मिस्टर रजे कभी पाजी उदर कभी पाजी उदर मैंने कहा था न शिर्मा अगर तुम मुझे जिन्दा छोड़ोगे बहुत पश्टाओगे एक सब्सक्ताने चल्सक्ताओ मैंने मैंने के लिए आः राणायी हम 585 मिस्क्ते एक सुद्विए कि уже समय हमेते जो पर जायШा छोड़े वर्र विए उआ पर फब गतुमे भीमे तूज हम गली गली में मौतम है गली गली में मौतम है है एक्त जसिर्माँज। एक्त देज्दिरॉर्ण। है आए प्वर्थे कर आए आए कि वर इसलिए कि पर आप अब आप्स्पेक्टर्साब बन्यसमेब बल्वंतराह का बारे मैं सब कुछ लिख दिया लेकिन आप मुझे बचा लेंगे ना घबराओ नहीं पुलिस तुम्हारे साथ है मैं मरना नहीं चाहता है इस्पेक्टर साहब चिंदा नहीं करो साइनिट शर्म नहीं आती वह सर्याम एक पुलीस आफिसर को भून कर चला जाता और कहते हो कि हाथ नहीं लगा अब हमें अपनी सिक्यूरिटी के लिए स्पेशल फोर्स मगानी चाहिए नहीं आज उसने इस पेक्टर शर्मा को मारा कल शर्मा नहीं सर अपराधी शर्मा कहिए तुम कहना क्या चाहते हो सर ये बलवन्त राय के सेक्रेटरी मोहिले का बेयान है ये उनकी काली कर्थूतों का चिठ्था है ड्रग्स, प्रोस्टिचूशन, ब्लैक मार्केटिंग ये उस बड़ी शक्सियत का गिनोना रूप है हमारे इंस्पेक्टर शर्मा कानून की वर्दी पहन कर बलवन्त राय के लिए काम कर रहे थे और हम बलवन्त राय को गिरफतार करने के बज़ाए जी जान से उसकी हिफाज़त कर रहे है पुलिस ने आज तक उसकी खिलाफत क्यों नहीं की सर सचाई बहुत कड़वी होती है और ये भी सच है के मुझे सब कुछ मालूम है और ऐसा भी नहीं कि मैंने कोशिश नहीं की मैंने जब भी उसके खिलाफ कुछ करना चाहा तो मुझे बड़ी ताक्तों के आगे जुकना पड़ा उसकी पहुँच उपर तक है और फिर ये मत भूलो कि हम अपने आप में पूरा सिस्टम नहीं उसका एक छोटा सा हिस्सा है हमारे अधिकार महसे दिखावा है हमारे बस में कुछ नहीं है तिसुदा कुछ भी नहीं तो अपराधी अजे महरा नहीं हम है और अपराधी है हमारा ये सड़ा हुआ सिस्टम अजे मेरा नतीजा है कानून से जुड़े हम जैसे नपुन सक्ट लोगों का अगर कानून से उसे इंसाफ मिला होता तो आज जो कुछ हो रहा है उसकी नौबत नहीं आती सर और सर हम अजे को पकड़ कर मार कर इस सिल्सले को खत नहीं कर सकते जब भी कानून के हाथों इंसाफ का खून होगा एक नया अजे पैदा होगा माफ किज़े सर ऐसे कानून की सेवा करने के बजाए मैं वर्दी उतार कर अजे का साथ लेना बेहतर समझता हूँ नहीं की सुझा तुम जैसे आफिसर की इस डिपार्टमेंट को सक्षरूर थे और मैं तुम्हारा हैसान मंदू के तुमने मेरे सोयवे हैसास को जगाया हम लोग बलवंत राय के खिलाफ कारवाई करेंगे हम उसे सजा दिलवाएंगे लेकिन कानून के मताबिक पर इससे पहले हमें रोकना है आजे को एक और आपरात करने से मैं तुमसे वादा करता हूं कि अदालत में आजे के लिए जो कुछ बन सकेगा मैं करूंगा प्रॉमिसजदी नहीं जान्ती नहीं जान्ती और कितनी बार पूछेंगे इस अवाल मुझसे मैंने कहे दिया न मैं नहीं जानती कि आजे कहा है और अगर जानती भी तो बताती नहीं बहुत प्यार करती हो उस से दरसल मैं उसकी किसी खास कमजोरी की तलाश में था बहुत खुबसूरत कमजोरी लगी है मेरे हाथ अब तो मुझे उसे ढूनने की भी जरूरत नहीं खुद बखुद चल कर आएगा मेरे पास और फिर मैं उस तक पहुझू या वो मुझ तक पहुझे अन्जाम तो एक ही है उसकी मौत वो आएगा जरूर आएगा और अपने साथ एक ऐसा तूफान लाएगा जिससे तुम्हारी ये मौत की फैक्ट्री येद की घरोंदे की तरह ढह जाएगी और ये तुम भी जानते हो क्यूंकि मैं मौत का खौफ तुम्हारी आँखों में देख रही है तुम्हारी ये झाएगा बड़ा कि युओ bi कर दो कि युद उइर… हुई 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 एuleronne बाद निकल बनादरा! दोस्रों की माद का तब आशा देखने वाले, आच तरी माद समने आई तो छुब रहा! बाद निकल कुटकाई! बाद आदो समने वाले, वाले! प्ताले वाले वाले, वाले आदे वाले! बन्सक्राद कर दो अल्माजन अलोटाएग! अल्माजन? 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 हुआ है वहाँ आदिए झाल हुआ है कि रुख जो आई! रुख चौल ए ए! वाईए ए ए, एव रे ए! कि बς दो कर दो कि अ baru कुछ पिर दुट पार अ क Na कि उनकी टे प्रोऊ, कि एदा जयाँ प्रोऊ जो आज ओम साप बेखा जयाँ कि एल गू松 एज, ज bisa कि एल wirelıkSpace ढम सानो जलाइ, जल mniej जलाइ! फञा! जाँपो पीुढ जलाइबार! जलाइ, जलाइचो! अ किट लाउने की आऊना गलाइचाचो जलाइचो जलाइचो! जिचिफ़ जियोर जल。 ह हिर ऑार प्रफ ऑर खीर खीरिय ऩार पार जरी होघर जिन rend एona Gruber खना हो वह लुभर खना गपlden हाह वहуска प्रिप्षर मे पार उरिम खार खना अयो advocate झाल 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 झाल